दोस्तों, क्या आपके साथ भी ऐसा होता है कि जब whatsapp पे आप किसी से भी जाते हैं video call करने के लिए तो आपको जो वहाँ पे video call लगता नहीं है और लगता है तो वो तुरंत ही कट जाता है। तो इसका रीज़न क्या है और साथ ही इस problem को जो आप कैसे सॉल्व करेंगे, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विवेक और स्वागत है आपका हमारे YouTube channel tech with Bihari में। दोस्तों, हम वीडियो स्टार्ट करें उनसे पहले चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा और साथ ही आप हमें सोशल मीडिया पर फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पे जो है हम आपको पाँच से छः ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स देंगे जिसके मदद से जो है आप whatsapp का जो video call है उसको सही तरीके से यूज कर सकते हैं, सही तरीके से इसे ठीक कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको समझाता हूँ कि ये whatsapp का video call जो है ये दिक्कत आपको आता है क्यों है। अगर कॉल लगता है तो वो कट हो जाता है और कई कई को जो है कॉल ही नहीं लगता है, तो ये problem आपको सबसे पहले आता है क्यों है ये समझिएगा। अगर आप ये सोच रहे हैं कि ये whatsapp की तरफ से कोई दिक्कत है तो जी नहीं, आप गलत सोच रहे हैं। ये दरअसल जो है आपके फ़ोन या आपके कैमरा का दिक्कत है। तो चलिए उसको कैसे जो है आप ये ठीक करेंगे, इस बग को कैसे ठीक करेंगे, चलिए हम आपको वो बता देते हैं। देखिए, सबसे पहले आप जो है कुछ परमिशन को जो है डिने कर देते हैं whatsapp पे, जिस कारण से आपका जो video call है वो लगता नहीं और लगता है तो वो कट कर जाता है। तो सबसे पहले आपको जो है परमिशन अलाउ करना है। परमिशन अलाउ करने के लिए आप फ़ोन के सेटिंग में आ जाएंगे। फ़ोन के सेटिंग में आने के बाद जो है आप जो है ऐप्स एंड नोटिफिकेशन का जो एक फंक्शन होता है उसे सर्च करेंगे। हो सकता है कि आपके फ़ोन में जो है ये मैनेज ऐप करके मिले, तो आप जो है मैनेज ऐप भी सर्च करेंगे। यहाँ पे चलिए हम ऐप्स एंड नोटिफिकेशन पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे आपको whatsapp सर्च कर लेना है। whatsapp पे आपको जाना है, मतलब इस पे क्लिक करना है। whatsapp पे क्लिक कर लीजिएगा और whatsapp पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए सबसे पहला हमारा जो काम है परमिशन वाला, इससे हम ओपन करेंगे। यहाँ पे देखिए आपका बहुत सारा परमिशन जो है ऑफ होगा, इसमें से सारे परमिशन को आप फर्स्ट ऑफ ऑल ऑन कर देंगे। यहाँ से इसे ऑन कर दीजिएगा। देखिए इसमें कैमरा भी आपका ऑफ रहता है, इस कारण से आपको video call नहीं जाता। तो सबसे पहले नंबर में आपको जो है अपने whatsapp का सारा जो परमिशन है उससे अलाउ कर देंगे। अलाउ करने के बाद देखिए अगर आपको video call लग जा रहा है तो ठीक है, अ-, अगर इसके बावजूद भी अगर आपको दिक्कत हो रहा है तो नेक्स्ट स्टेप को आप फॉलो करेंगे। नेक्स्ट स्टेप में आपको बैक आना है यहाँ पे और एक बार इसे फोर्स स्टॉप पे क्लिक करना है और यहाँ से इसे ओके कर देना है। और उसके बाद जो है आप आएंगे स्टोरेज में, स्टोरेज पे क्लिक करेंगे और इसके बाद यहाँ पे देखिए क्लियर कैचे का जो ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ से क्लियर कैचे करेंगे। क्लियर कैचे करेंगे। क्लियर कैच करने के बाद आपको यहाँ से बैक आना है और उसके बाद यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन मिलता है डाटा यूजेज का। डाटा यूजेज पे क्लिक करके एक बार आप ये चेक कीजिए बैकग्राउंड डाटा जो है ये ऑन है या ऑफ है। अगर ये ऑफ है तो इसे ऑन कर देंगे। इतना सेटिंग आपको इसके ऐप वाले सेक्शन में करना है। इतना करने के बाद अगर आपका जो whatsapp video call है वो ठीक हो जाता है तो ठीक है, अदरवाइज आगे का स्टेप आप हमारे साथ फॉलो कीजिए, आपका जो है problem वो सॉल्व हो जाएगा। इतना करने के बाद आपको नहीं ठीक होता है तो अपने फ़ोन का जो फाइल मैनेजर है उस फाइल मैनेजर में आ जाएंगे। जैसे हम यहाँ पे आ जाते हैं, फाइल मैनेजर में आने के बाद अगर आप मेमोरी लगा के रखे होंगे तो आपको इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों का ऑप्शन दिखेगा, अदरवाइज आपको डायरेक्ट इंटरनल स्टोरेज का ऑप्शन दिखेगा। तो इंटरनल स्टोरेज पे आपको आना है और यहाँ पे आने के बाद आपके फ़ोन में जो भी ऐप्स बना होगा वो सारा ऐप जो है मिल जाएगा। तो इसमें आपको जो है एंड्रॉयड वाला ऐप ढूंढना है, जहाँ पे भी एंड्रॉयड का ऐप बना है वो ऐप पे आना है। एंड्रॉयड ऐप पे आने के बाद देखिए डाटा वाला जो ऑप्शन है इस पे डाटा वाला पे आना है और डाटा वाले में आपको बहुत सारा जो है फोल्डर मिलेगा, जिसमें से आपको वो फोल्डर ढूंढना है जिसके लास्ट में जो है whatsapp लगा हो। तो चलिए यहाँ से हम ये सर्च करेंगे whatsapp वाला जो फोल्डर है वो कहाँ है। तो यहाँ से नीचे स्क्रीन को स्क्रॉल डाउन करके आप देखिए ये कॉम डॉट whatsapp वाला जो यहाँ पे ऑप्शन है देख रहे हैं, इसे ढूंढना है और इस फाइल को जो है यहाँ पे सेलेक्ट करके इस फाइल को सबसे पहले आप जो है डिलीट कर देंगे। यहाँ से डिलीट कर दीजिए, इतना करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे बैक आना है और एक बैक और आएंगे, मतलब कि हमारा जो इंटरनल स्टोरेज है ये वाला जो ऑप्शन है इस पे आएंगे और नीचे हम स्क्रीन को स्क्रॉल डाउन करेंगे तो हमको देखिए एक whatsapp वाला ऑप्शन मिलेगा। तो आपको इसे भी डिलीट करना है, whatsapp वाला जो फोल्डर है इसको भी डिलीट करना है। इससे डिलीट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि अगर आप इस पर डिलीट करेंगे तो आपका जो भी डाटा होगा whatsapp पे चैट, फ़ोटो या वीडियो, वो सारा कुछ जो है डिलीट हो जाएगा। तो इससे पहले कि आप इसे डिलीट करें, इसे रिकवरी कर लीजिए अपने फ़ोन या लैपटॉप या किसी दोस्त के पास इसे शेयर करके इस फोल्डर को सबसे पहले रख लीजिए, अदरवाइज़ इसमें जो भी चैट या डाटा होगा वो सारा कुछ जो है डिलीट हो जाएगा। तो अगर आप इसे सब चीज़ रख लेते हैं, अपने दोस्तों के पास रख लेते हैं, अगर आपका जो भी इंपॉर्टेंट डाटा उसे रख लेते हैं, देन इसको सेलेक्ट करके आप जो है डिलीट कर देंगे यहाँ से। इसे डिलीट करने के बाद अपने whatsapp को फ़ोन से एक बार डिलीट करके फिर से आप जो है whatsapp इंस्टॉल कीजिए और ओटीपी वेरिफिकेशन करके आप देखिए आपका भी whatsapp का जो video call है वो लगना शुरू हो जाएगा। तो ये था एक सिंपल सा तरीका जिसके मदद से आपने सीखा कि कैसे जो है हम whatsapp पे video call का जो problem है उसको सॉल्व कर सकते हैं। चलिए हमें दीजिए थोड़ा सा समय, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द।